हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Exam Is On पे। तो आज है 10 जुलाई 2021। Daily PIB Analysis के साथ हम लोग हाजिर हैं। एमसीक्यू फॉर्मेट में हम लोग करते हैं ताकि अच्छी तरीके से कवर हो जाए और एक इमेज बन जाए कि एमसीक्यू कैसा पूछा जा सकता है एग्जाम में। देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन क्या है। 2021-22 जो आरएमएस है यानी रबी मार्केटिंग सीजन, 2021-22 के रबी मार्केटिंग सीजन के दौरान मैक्सिमम वीट, वीट प्रोक्योरमेंट किस स्टेट के द्वारा किया गया है, यानी सबसे ज़्यादा गेहूं की खरीदी की गई है पंजाब के द्वारा। देख लीजिए, पंजाब, पंजाब ने सबसे ज़्यादा गेहूं खरीदा है 2021-22 के रबी मार्केटिंग सीजन के अनुसार। ये देख लीजिए 132.1 लाख मीट्रिक टन। देखिए टोटल रबी मार्केटिंग सीजन के दौरान वीट का प्रोक्योरमेंट कितना हुआ है, 433.32 लाख मीट्रिक टन। कितना हुआ है, 433.32 लाख मीट्रिक टन। इसको मिलियन टन में आप कन्वर्ट कर सकते हैं, 10 से वीडियो ऐड कर दीजिएगा तो आपको मिल जाएगा 43.32 मिलियन मीट्रिक टन। तो वीट प्रोक्योरमेंट कितना हुआ है, 433.32 लाख मीट्रिक टन, जो कि पिछली बार से काफी ज्यादा है। पिछली बार कितना हुआ था, 387 के आसपास हुआ था। तो सबसे ज्यादा प्रोक्योरमेंट वीट का किसने किया है, पंजाब ने किया है। सेकंड नंबर पे आया है आपका एमपी और थर्ड पे आया है हरियाणा। वीट प्रोक्योरमेंट का 2021-22 के लिए डाटा जारी किया है एफसीआई ने। हालांकि खरीफ कल्टीवेशन तो 2020-21 के लिए जारी किया था पैडी का, तो पैडी का भी ऑल टाइम हाई था, कितना था, 865.22 लाख मीट्रिक टन। तो 865 लाख मीट्रिक टन के आसपास पैडी का प्रोक्योरमेंट हुआ था। और खास बात क्या है, पंजाब दोनों में टॉप पे ही है। तो अगर आपको याद रखना है तो सिर्फ वीट प्रोक्योरमेंट का यानी गेहूं जो खरीदी गई है एफसीआई के द्वारा, उसका याद रखिएगा 433.32 लाख मीट्रिक टन। उसके अलावा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने यह भी कहा है कि राज्यों का जो प्रपोजल आया था पल्सेस और ऑयल सीड्स को परचेज करने का, उसका भी अप्रूवल दे दिया गया है। इसके अलावा इन्होंने कहा 2021-22 में तमिलनाडु, जो तमिलनाडु के फार्मर्स हैं उनसे लगभग 51,000 मीट्रिक टन कोपरा परचेज किया जाएगा। तो कोपरा आपको पता है साउथ इंडिया की मेन क्रॉप है और इसके लिए एमएसपी ही जारी की जाती है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा। एमएसपी आपको पता ही है, कोपरा के लिए जारी की जाती है, 23 क्रॉप्स के लिए एमएसपी जारी की जाती है, इसमें 22 के लिए आपकी एमएसपी होती है और एक जो आपका शुगर केन है उसके लिए FRP, fair and remunerative price, ये केंद्र सरकार जारी करती है। तो अगर आपके लिए इंपॉर्टेंट है तो वीट प्रोक्योरमेंट कितना हुआ और राइस प्रोक्योरमेंट कितना हुआ, सबसे ज़्यादा किसने किया, तो पंजाब ने किया है दोनों जगह पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से किस शहर को इंडिया का जैस्मीन कैपिटल कहा जाता है? तो ये शहर इसमें बहुत चर्चा में है क्योंकि जैस्मीन की एक वैरायटी है जो कि यहाँ पे कल्टीवेट की जाती है, इसीलिए इसका नाम है जैस्मीन कैपिटल ऑफ इंडिया। तो मदुरई को जैस्मीन कैपिटल ऑफ इंडिया कहा जाता है, ये देख लीजिए।
हाल ही में एक कंसाइनमेंट गया है जीआई सर्टिफाइड मदुरई मल्ली का। मदुरई मल्ली जैस्मीन की एक वैरायटी है। मदुरई मल्ली के साथ और कई सारे परंपरागत फ्लावर्स हैं जिनको यूएसए और दुबई के लिए ट्रांसपोर्ट किया गया है तमिलनाडु से। तो जैस्मीन आपको पता ही है, साउथ इंडिया में फ्लावर की एक वैरायटी है। और इसके लिए जीआई टैग किसको मिला है? वैनगार्ड एक्सपोर्ट, एपिडा रजिस्टर्ड जो वैनगार्ड एक्सपोर्ट है उसको जीआई टैग मिला है। देखिए एपडा के पास जीआई टैग है जैस्मीन का, और उसने कल्टीवेशन ऑथराइज किया किसको? वैनगार्ड एक्सपोर्ट को। तो जैस्मीन कैपिटल ऑफ इंडिया किसको कहते हैं? मदुरई को। और मदुरई से मदुरई मल्ली और उसके साथ साथ कई ट्रेडिशनल फ्लावर का पहला कंसाइनमेंट गया है कहाँ के लिए? यूएसए दुबई के लिए। कुछ खास इसमें बाकी है नहीं, बस इतना देख लीजिए कि तमिलनाडु, अकेले तमिलनाडु के रीजन से 11.84 करोड़ के फ्लावर जो है एक्सपोर्ट होते हैं। Madurai jasmine capital of India कहलाता है मदुरई मल्ली के कारण। और जीआई सर्टिफाइड कल भी मैंने आपको बताया था, भलिया, भलिया वीट वैरायटी कहाँ की थी? गुजरात की थी। तब भी मैंने आपको जीआई टैग पढ़ाया था कि जीआई टैग इंडिया में, जीआई एक्ट पास हुआ था इंडिया में 1999 में, ट्रिप्स एग्रीमेंट जो डब्ल्यूटीओ का था उसके तहत पास किया गया था। इंडिया में पहली चीज़ थी दार्जिलिंग टी जिसको जीआई टैग मिला था, और जीआई टैग 10 वर्ष के लिए वैलिड रहता है, हालांकि दोबारा आप अप्लाई करके ले सकते हैं। जीआई रजिस्ट्री का ऑफिस कहाँ है? तो चेन्नई में है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड स्कीम है इसको अब कितने वर्ष तक के लिए बढ़ा दिया गया है? तो पहले 10 वर्ष के लिए थी ये एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड स्कीम, 10 वर्षों के लिए यानी 2029 तक के लिए थी। अब इसको 13 वर्षों तक कर दिया गया है, 2029-30 के लिए थी, अब इसको 32-33 के लिए कर दिया गया है, 2033 तक जाएगी लास्ट में। ये देख लीजिए, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा, यूनियन कैबिनेट द्वारा हाल ही में अप्रूवल दे दिया गया है कि एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड जो स्कीम थी उसमें संशोधन कर दिया है। अब संशोधन तो करेंगे ही, बना दिया 1 लाख करोड़ का फंड, लेकिन लोन उससे डिसबर्स ही नहीं हो रहा है, लोग उससे लोन ले ही नहीं पा रहे हैं, इतनी सोसाइटीज नहीं। तो इन्होंने क्या किया अमेंडमेंट, अमेंडमेंट ये किया कि स्टेट एजेंसीज को अप्रूवल दे दिया कि वो भी एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड के तहत लोन ले सकती हैं। स्टेट फेडरेशन को, साथ ही साथ एसएचजी जो फेडरेशन उनको सबको अलाउ कर दिया। एपीएमसी जो एग्रीकल्चर प्रोड्यूस मार्केट कमेटी होती है उनको भी अप्रूवल दे दिया है एग्रीकल्चर इंफ्रा इंफ्रास्ट्रक्चर फंड के तहत लोन देने के लिए। पिछले साल अक्टूबर दो हज़ार, अक्टूबर 2020 के आसपास इसको लॉन्च किया था। दो हज़ार उनतीस तीस तक ये जो आपकी स्कीम थी उसको रन किया जाना चाह रहा। 1 लाख करोड़ का फंड क्रिएट किया गया था। F P O, S H G, P A C, startups, agri entrepreneurs, इन सभी को लोन देना था। खास बात क्या थी, इंटरेस्ट सबवेंशन आपको मिलता था 3% तक का। अगर आप 2 करोड़ का, मैक्सिमम 2 करोड़ तक के लोन पर ही इंटरेस्ट सबवेंशन मिलता था और 7 वर्षों के लिए मिलता था। मोरेटोरियम 6 महीने का मिनिमम और मैक्सिमम 2 वर्ष का मिलता था। अगस्त 2020 से ये स्कीम इंप्लीमेंट की जा रही है। मैं अक्टूबर बोल गया, प्लीज़ आप उसको करेक्ट कर लीजिएगा।
कुछ संशोधन किए गए हैं, वो हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। देखिए, इंटरेस्ट सबवेंशन, पहले एक प्रोजेक्ट हो या फिर दस प्रोजेक्ट हो, आपको दो करोड़ तक का ही इंटरेस्ट सबवेंशन मिल जाता था। लेकिन अब गवर्नमेंट ने कहा है कि 25 प्रोजेक्ट तक, यानी अगर आप 25 प्रोजेक्ट लगाते हैं तो उन 25-25 प्रोजेक्ट में, मतलब प्रत्येक प्रोजेक्ट में आपको दो करोड़ तक का इंटरेस्ट सबवेंशन मिल सकता है। ये सिर्फ प्राइवेट सेक्टर के लिए लिमिट है 25 प्रोडक्ट की। हालांकि ये 25 प्रोजेक्ट की लिमिट स्टेट एजेंसीज के लिए, नेशनल एजेंसीज के लिए नहीं है। तो पहले दो करोड़ का इंटरेस्ट सबवेंशन मिलता था किस पे, चाहे आप एक प्रोजेक्ट लगाएं चाहे दस लगाएं, आपको दो करोड़ तक का ही मिलेगा। लेकिन अब कह दिया गया है पच्चीस प्रोजेक्ट आप लगाएंगे तो पच्चीस दूनी पचास, पचास करोड़ तक का इंटरेस्ट सबवेंशन मिल जाएगा, यानी तीन परसेंट तक का आपको सब्सिडी मिल जाएगी इंटरेस्ट पे। उसके अलावा एपीएमसी जो पिछले साल इंक्लूड नहीं की गई थी, अब उनको भी इंटरेस्ट सबवेंशन प्रोवाइड किया जाएगा दो करोड़ तक का। और ईच प्रोजेक्ट, यानी अगर आप सपोज करिए पोटैटो के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर जनरेट कर रहे हैं तो आपको दो करोड़ इसमें मिल गया, फिर आपने ओनियन के लिए जनरेट किया तो आपको उसके लिए दो करोड़ मिल गया। तो हर प्रोजेक्ट के लिए अलग अलग आपको इंटरेस्ट सबवेंशन मिलेगा। साथ ही साथ ये कहा गया था कि फिनेंशियल फैसिलिटी जो पहले चार वर्ष के लिए दी जा रही थी, अब उसको छः वर्ष तक के बढ़ाए के लिए कर दिया गया है। और स्कीम को एक्सटेंड कर दिया गया है दस से लेकर तेरह वर्ष के लिए। तो पहले ये दो हज़ार उनतीस के फाइनेंशियल ईयर यानी दो हज़ार उनतीस तीस तक थी, अब बत्तीस तैंतीस तक के लिए हो गई है। पहले लोन क्या था, पहले चार वर्षों के लिए आपको पता ही है लोन का सिनेरियो ऐसा था कि पहले वर्ष दस हज़ार करोड़ और नेक्स्ट थ्री फाइनेंशियल ईयर में तीस हज़ार करोड़, यानी कि हर वर्ष दस हज़ार करोड़ देना था, वही अभी भी है। लेकिन एक लाख करोड़ खर्च करना है अब तेरह वर्षों में, क्योंकि खर्च तो हुआ ही नहीं। मेरे ख्याल से चार हज़ार करोड़ के जो है फंड अप्रूव हुए हैं, लेकिन अभी वो पहुंचे नहीं। एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड, इसकी बात कर लेते हैं। Medium long term debt financing facility है, पोस्ट हार्वेस्ट मैनेजमेंट के लिए है, याद रखिएगा। साथ ही साथ कम्युनिटी फार्मिंग एसेट्स के लिए। अब ऐसा नहीं एग्जाम में आपसे पूछ लेते हैं प्री हार्वेस्ट फैसिलिटी के लिए है, तो बिल्कुल ऐसा नहीं है, प्री हार्वेस्ट के लिए नहीं है, पोस्ट हार्वेस्ट के लिए है। इसमें इंटरेस्ट सबवेंशन दिया जाता है और क्रेडिट गारंटी दी जाती है। एक लाख करोड़ का फंड है, इंटरेस्ट सबवेंशन तीन परसेंट दिया जाता है, पहले दो करोड़ तक का था, लेकिन अब दो दो करोड़ दो दो करोड़ करके आप सात वर्षों तक का इंटरेस्ट सबवेंशन ले सकते हैं। क्रेडिट गारंटी आपको कौन प्रोवाइड करता है? सी जी, सी जी टी एम एस सी आपको क्रेडिट गारंटी प्रोवाइड करता है दो करोड़ तक के लोन की। मोरेटोरियम पीरियड मिनिमम सिक्स मंथ और मैक्सिमम दो वर्षों का, और ये एक सेंट्रल सेक्टर स्कीम है। तो एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड याद रखिएगा एक लाख करोड़ का फंड है, और डेयरी इंफ्रास्ट्रक्चर फंड वो कितने का है? दस हज़ार करोड़ का है। मैं एक बार एग्रीकल्चर के विषय में दस हज़ार करोड़ बोल गया था, तो आज आप सही कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया, इसकी स्थापना पार्लियामेंट के एक्ट के द्वारा की गई थी। आपको पता है किस वर्ष इसकी स्थापना की गई थी? तो एक्ट पास हुआ था दो हज़ार दो में, लेकिन कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया, भारतीय प्रतिस्पर्धात्मक आयोग, इसकी स्थापना की गई थी दो हज़ार तीन में।
चर्चा में इसलिए है क्योंकि जापान फेयर ट्रेड कमीशन और इंडिया के कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया में एक मेमोरेंडम ऑफ कोऑपरेशन साइन किया गया है। क्या? जापान के फेयर ट्रेड कमीशन और इंडिया के कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया में मेमोरेंडम ऑफ कोऑपरेशन साइन किया गया था, जिसको प्राइम मिनिस्टर ने अप्रूवल दे दिया है। पर्पस क्या है? कंपटीशन लॉ और पॉलिसी पर एक दूसरे को कोऑपरेट करना, यानी इंडिया में कंपटीशन की लॉ और पॉलिसी को बेहतर किया जाएगा जापान की हेल्प से। तो मेमोरेंडम ऑफ कोऑपरेशन साइन किया गया था जापान और इंडिया के बीच में। वहाँ का जो कंपटीशन फेडरेशन है, यानी कि फेडरेशन, ये देख लीजिए, जापान फेयर ट्रेड कमीशन है और इंडिया का कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया है, दोनों के बीच में ये एग्रीमेंट हुआ था। हालांकि competition commission of India act pass हुआ था 2002 में, स्थापना की गई थी 2003 में, नई दिल्ली में हालांकि हेडक्वार्टर है। आपसे एग्जाम में कई बार पूछ लेते हैं कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया के फर्स्ट चेयरमैन कौन थे, तो धनेंद्र कुमार। वर्तमान में कौन है? अशोक गुप्ता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये कुछ खास क्वेश्चन नहीं था लेकिन फिर भी मैंने ले लिया क्योंकि अमाउंट था तो मैंने कहा चलो ले ही लेते हैं। India COVID nineteen emergency response and health system preparedness project phase two, इसको 1 जुलाई 2021 से लेकर 31 मार्च 2022 तक इंप्लीमेंट किया जाएगा। टोटल कॉस्ट कितनी आएगी इसमें? टोटल टोटल कॉस्ट अप्रूव की गई है तेईस हज़ार एक सौ तेईस करोड़। कितनी? तेईस हज़ार एक सौ तेईस करोड़। ये देख लीजिए, यूनियन कैबिनेट ने अप्रूव कर दिया है India COVID nineteen emergency response and health system preparedness package phase two के लिए, जिसके लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने तेईस हज़ार एक सौ तेईस करोड़ अप्रूव किए हैं। जो फेज टू होगा, दो पैकेज अनाउंस किए गए हैं सेंट्रल सेक्टर के लिए और सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम के लिए। इसमें मेन फोकस होगा सेंट्रल हॉस्पिटल्स, एम्स पर और इंस्टीट्यूट ऑफ नेशनल इंपॉर्टेंस पर। साथ ही साथ जो डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल्स हैं वो ई हॉस्पिटल और ई सुश्रुत सॉफ्टवेयर के द्वारा एच एम आई एस को इम्प्लीमेंट करेंगे। एच एम आई एस मतलब हेल्थ मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम। देखिए, सी डैक ने एक सॉफ्टवेयर डेवलप किया था, ई सुश्रुत सॉफ्टवेयर। सुश्रुत कौन थे? तो मेडिसिन के जनक थे इंडिया में, आपको पता ही है, सुश्रुत संहिता, ये बुक आपने सुनी होगी आप तो। उसके अलावा ये जो आपका फेज टू है COVID nineteen emergency response and health system preparedness package का, उसमें ये ध्यान दिया जाएगा कि पर डे पाँच लाख टेली कंसल्टेशन हो। अभी कितने होते हैं? पचास हज़ार टेली कंसल्टेशन। उसके अलावा पीडियाट्रिक यानी जो बच्चे जन्म देने के हॉस्पिटल्स हैं वो इंडिया में ढंग से नहीं है, तो इंडिया के seven thirty C seven thirty six districts में ये हॉस्पिटल्स इस्टेब्लिश किए जाएंगे ताकि माओ को दूर न जाना पड़े। उसके अलावा वन थाउजेंड फिफ्टी जो liquid medical oxygen storage tank है उनको इस्टेब्लिश किया जाएगा अलॉन्ग विद पाइपलाइन सिस्टम। ये जो India COVID nineteen emergency response and health system preparedness project two है, टोटल कॉस्ट कितनी आएगी इसमें? तेईस हज़ार एक सौ तेईस करोड़। एक जुलाई दो हज़ार इक्कीस से लेकर इकतीस मार्च दो हज़ार बाईस तक इंप्लीमेंट किया जाएगा। मैंने अभी आपको बताया था सेंट्रल और स्टेट शेयर दोनों का रहेगा, तो सेंट्रल का शेयर रहेगा इसमें कितना? फिफ्टीन थाउजेंड करोड़ का, और स्टेट का कितना रहेगा? Eight thousand one twenty three crore का। तो बस इतना ही याद रखिएगा। उसके अलावा कोविड नाइन्टीन के लिए पिछले वर्ष भी इन्होंने लॉन्च किया था पंद्रह हज़ार करोड़ का पैकेज, वो तो इंपॉर्टेंट है नहीं है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में institute of cost account of India ने किस कंट्री के association of chartered certified accountants के साथ एक एमओयू साइन किया है? तो बस इतना ही इंपॉर्टेंट है कि institute of cost accounts of India इन्होंने यूके के association of chartered certified accountants के साथ एक एमओयू साइन किया है। ये देख लीजिए, यूनियन कैबिनेट ने अप्रूवल दे दिया है। रिसेंटली जो एमओयू साइन हुआ था institute of cost account of India और यूके के association of chartered certified accountant के बीच में, उसको यूनियन कैबिनेट ने अप्रूवल दे दिया है। पर्पस क्या है? पर्पस है प्रोफेशनल अकाउंटेंसी को डेवलप करना, यानी हमारे जो अकाउंटेंट हैं वो यूके की अकाउंट फर्म में जाएंगे, वहाँ पे जाके कुछ सीखेंगे और वहाँ यूके वाले हमसे तो कुछ सीखेंगे नहीं वैसे भी, क्योंकि करप्शन सीख जाएंगे अदरवाइज। तो बस इतना ही याद रखिएगा, institute of cost accounts of India जो अभी तक मैंने बॉडी नहीं सुनी थी, आईसीएआई सुनी थी, अब ये नई बॉडी आज मैंने सुनी इसलिए मैंने क्वेश्चन ले लिया। तो institute of cost accounts of India ने यूके के association of chartered certified accountants के साथ एमओयू साइन किया था ताकि बेहतर म्यूचुअल एडवांस एंट्री की जा सके मेंबर की और बेहतर अकाउंटिंग सिस्टम डेवलप किया जा सके इंडिया में। ये institute of cost accounts of India पहले स्टैब्लिश किया गया था 1944 में एक रजिस्टर्ड कंपनी के द्वारा, बाद में पार्लियामेंट द्वारा एक एक्ट पास कर दिया गया था, क्या? Cost and works account act 1959। तो institute of cost account of India को क्या मिल गया? स्टैचुरी पावर मिल गया। तो अब ये एक स्टैचुरी बॉडी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान के किस आर्टिकल के द्वारा केंद्र द्वारा, संविधान के किस आर्टिकल के तहत केंद्र द्वारा राज्यों को post devolution revenue deficit grant दी जाती है? यानी जब राज्यों का रेवेन्यू शॉर्टफॉल हो जाता है तो केंद्र उनको ग्रांट देता है। संविधान के किस आर्टिकल के द्वारा दिया जाता है? तो आर्टिकल 275, ये देख लीजिए। हाल ही में इस फिनेंशियल ईयर के लिए 17 राज्यों को 9,871 करोड़ की ग्रांट दी गई है, post devolution revenue deficit grant ministry of finance के द्वारा दी गई है ये। और इस तरह से इस फिनेंशियल ईयर में अब तक 39,484 करोड़ की पीडीआरडी यानी post devolution revenue deficit grant मिल चुकी है। कितनी? 39,484 करोड़ की। ये post devolution revenue deficit grant इस संविधान के आर्टिकल 275 के तहत दी जाती है जब राज्यों को रेवेन्यू का शॉर्टफॉल हो जाता है। फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन ने मंथली इंस्टॉलमेंट में देने के लिए इसको रिकमेंड किया था। साथ ही साथ ये कहा था कि 17 राज्यों को ये जो post devolution revenue deficit grant है 2021-22 के लिए कितनी मिलनी चाहिए? 1,18,452 करोड़। तो अभी काफ़ी ज़्यादा पेंडिंग है, देखते हैं कितनी इंस्टॉलमेंट में देते हैं। ये जो post devolution revenue deficit grant मिली इसमें केरल को सबसे ज़्यादा मिली है। चौथी किस्त की बात करें तो कितनी मिली है? 1657 करोड़। और हरियाणा को सबसे कम मिली चौथी किस्त की बात करें। हालांकि एग्जाम में जब पूछते हैं तो ईयर वाइज पूछते हैं और ईयर वाइज डाटा अभी अवेलेबल नहीं है फोर्थ जो आपका पीडीआरडी है उसका। लास्ट क्वेश्चन देख लीजिए आज का, बहुत ही बोरिंग लेक्चर हो गया क्योंकि कुछ खास न्यूज़ नहीं थी इसलिए। इंडिया ने Personnel administration and governance reform पर बायलैटरल कोऑपरेशन के लिए किसके साथ एमओयू साइन किया है? तो इंडिया ने गाम्बिया के साथ एमओयू साइन किया है personnel administration and governance reform को बेहतर करने के लिए। तो देख लीजिए, ये वेस्टर्न अफ्रीका की कंट्री है गाम्बिया, इसके साथ इंडिया ने एमओयू साइन किया है personnel administration and governance reform के लिए। दोनों कंट्रीज साथ आएंगी और ये जो पर्सनल लेवल पे एडमिनिस्ट्रेशन होता है, साथ ही साथ गवर्नेंस जो होती है उसमें रिफॉर्म लाए जाएंगे। तो इंडिया और गाम्बिया के बीच में personnel administration and governance reform पर एमओयू साइन किया गया था। बस अगर आपसे एग्जाम पूछेंगे तो यही पूछेंगे, अदरवाइज नहीं पूछेंगे। काफ़ी बोरिंग लेक्चर हुआ है, कल देखते हैं क्या अच्छी न्यूज़ आती है। हालांकि ये जो है आपका, ये जो दो टॉपिक थे MTech programme in defence technology, इसको Current Affairs में बहुत बेटर कवर कर लिया, इसलिए मैंने यहाँ नहीं बताया। डीआरडीओ द्वारा MTech programme in defence technology launch किया था All India Council for Technical Education के साथ मिलकर। इसमें सिक्स स्ट्रीम में एमटेक प्रोग्राम डिफेंस टेक्नोलॉजी में प्रोवाइड करना था। दूसरा क्वेश्चन था कोकोनट डेवलपमेंट बोर्ड एक्ट 1979 में संशोधन किया जा रहा है। इसके तहत चेयरमैन को नॉन एग्जीक्यूटिव मेंबर बना दिया जाएगा और पहले गवर्नमेंट ऑफ इंडिया चार लोगों को नॉमिनेट करती थी, अब छह लोगों को नॉमिनेट करेगी। तो Current Affairs में मैंने पीआईबी से ज़्यादा पढ़ा दिया था, इसलिए मैंने इसको यहाँ पढ़ाना उचित नहीं समझा। जल्दी मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर। हेलो दोस्तों।